जैसा कि आप इस मॉडल में देख सकते हैं हमने यहाँ पर कुछ प्लास्टिक पाइप्स को कवर करके उन पर स्केल अंकित किया है जिससे कि इन पाइप्स की एक दूसरे से दूरी को हम ग्याद कर सकें इन ही के बीच में हमने स्लिट लगाकर नप्स फिट किये है ताकि इन पाइप्स को हम एक दूसरे के पास बिला सकें और एक दूसरे से दूर भी लेकर जा सकें इस प्रकार से हम इन पाइप्स के जरीए चत्रभुच की चारो भुजाओं के बारे में अध्याइन करेंगे आप देखेंगे कि जहां भी दो भुजाओं आपस में मिल रही है वहां हमने स्कुरु की मदद से एक डी भी फिक्स की है ताकि ये भुजाओं आपस में कौन-कौन सा कौन बना रही है वो भी हम साथ में देख सकें इस प्रकार माल लीजे सबसे पहले मैं इन गुजाओं को गुमा कर एक समानतर चत्रभुज बनाता हूँ जैसे आप यहां देख पा रहे हैं कि इन गुजाओं को गुमाने से हमने यह एक समानतर चत्रभुज बनाया है जिसमें कि यह गुजा इस गुजा के समानतर और यह गुजा इस गुजा के समानतर है यदि हम डी की मदद से क्योंकि यह समानतर चत्रभुज है तो यह गुजा इसके समानतर होगी जिसे की यह कौन और यह कौन यह दोनों कौन आपस में corresponding angles बनेंगे जो कि हम D की मदद से देखकर verify भी कर सकते हैं इसी तरह का से अभी हमने सिरफ एक समानतर चत्रभूच बनाया है हम समानतर चत्रभूच की सभी properties यहाँ पर verify कर सकते हैं यदि हम इनके विकर्नों को देखेंगे तो विकर्नों की properties इनके सभी कौन, opposite cones, बुजाओं की लंबाई और सभी कुछ हम यहाँ पर check करके यह ज्याद कर सकते हैं कि यह आकरिती एक समानतर चत्रभूच है इसी प्रकार से हम इनी pipes को घुमा कर जैसा कि अभी आप देख रहे हैं हमने एक समलंब चत्रभूच बनाया है और इसी प्रकार से हम इन pipes को घुमा कर हमने अभी यह एक आयत बनाया है और इसी प्रकार से हम इन pipes को थोड़ा सा आपस में घुमा कर और अभी यह हमने एक वर बनाया है तो देखा आपने प्लास्टिक की pipes को marking के साथ D की मदद से हम इस एक ही model में चत्रभूच के सभी प्रकार सीख सकते हैं और उन सभी प्रकारों की सभी properties के बारे में जान सकते हैं बारे में अज प्रकारों के दो झाल